Hello students, welcome to Shiv Shankar G K G S. Shiv Shankar G K G S में एक बार फिर से स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, आप लोग का कल टेस्ट है, कल पाँच बजे टेस्ट होगा आपका Physics का। जो टेस्ट का ग्रुप नहीं ज्वाइन किए हैं, टेस्ट वाला ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिए, कर लेना है। और एक बात ध्यान रखिए कि टेस्ट ग्रुप ज्वाइन करने के बाद टेस्ट होगा, उसके बाद सबको पीडीएफ मिल जाती है उस क्वेश्चन का। चलिए देखिए, आज का मॉडल सेट से चल रहा था, सुबह में Physics का वीडियो आया था, इसमें भी Physics का वीडियो। चलिए देखिए, पहला क्वेश्चन है कि किसी विद्युत परिपथ में किसी विद्युत परिपथ में एकांक धनावेश के एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किए गए कार्य द्वारा मापा जाता है। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं ना, तो कृपया कर सब्सक्राइब कर लें। और एक बात ध्यान रखिएगा कि सब्सक्राइब करने के बाद एक घंटी का बटन आता है, उसको दबा दीजिएगा, जिससे क्या होगा कि हमारा कोई वीडियो आएगा तब तक पहले पहुंचेगा। देखिए, किसी विद्युत परिपथ में एकांक धनावेश के बीच, यानी क्या बोल रहा है कि किसी विद्युत परिपथ में एकांक धनावेश के एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किए गए कार्य द्वारा मापा जाता है। क्या मापा जाता है? तो विभवांतर को मापा जाता है। उसके बाद श्वेत प्रकाश की किरण, श्वेत प्रकाश की किरण जब किसी प्रिज्म से होकर गुजरती है, क्या बोल रहा है? श्वेत मतलब समझते हैं ना, सफेद किरण। जब श्वेत की प्रकाश की किरण, श्वेत में सात रंग होता है, तो श्वेत प्रकाश, प्रकाश में कितने रंग? सात प्रकार के। तो श्वेत की बात कर रहा है, व्हाइट की, सादा की, कि श्वेत प्रकाश की किरण जब किसी प्रिज्म से गुजारते हैं तब जो वर्ण हो है उस सबसे अधिक विचलित होता है। श्वेत प्रकाश, श्वेत प्रकाश में कितने रंग? सात रंग होते हैं। श्वेत मतलब हो जाता है उजला, यानी सात रंग मिलाकर के एक उजला भी होता है उसमें। तो श्वेत प्रकाश जब गुजारते हैं, प्रकाश में कितने रंग? सात रंग गुजारते हैं, तब किसी प्रिज्म से होकर गुजरती है, तब जो वर्ण रंग उसमें सबसे अधिक विचलित होता है वह होता है, यानी श्वेत प्रकाश में, यानी प्रकाश में सात रंग, तो सातों रंग में सबसे अधिक विचलित कौन सा रंग होता है? बैगनी। प्रकाश के किरण, प्रकाश के किस वर्ण के लिए, प्रकाश के किस वर्ण, यहां पे देखिए एक बात ध्यान रखिएगा कि आपका यहाँ पे लिखा हुआ प्रकाश के किस वर्ण, कहीं कहीं पे लिख देगा ना कि प्रकाश के लिए तरंग दैर्ध्य अधिकतम होता है, तो ध्यान में रखिएगा प्रकाश के किस वर्ण के लिए तरंग दैर्ध्य अधिकतम होता है, तो लाल के लिए। किस रंग के लिए? वर्ण मतलब होता है रंग, लाल के लिए।
किसी सफेद पर्दे पर्दे पर किसी सफेद पर्दे पर लाल तथा हरा रंग के प्रकाश पुंज एक ही जगह पर पड़ते हैं तो पर्दे पर कौन सा रंग दिखाई पड़ेगा? कौन सा रंग दिखाई देगा? पीला। क्या बोल रहा है कि किसी सफेद पर्दे पर लाल तथा हरे रंग के प्रकाश पुंज एक ही जगह पर पड़ते हैं तो पर्दे पर कौन सा रंग दिखाई पड़ेगा? आई देखिए, ये क्वेश्चन देखे होंगे तो आपका दिमाग में चल रहा होगा कि हरा कह रहा है और लाल कह रहा है, कर मतलब कि काला होगा। और ये वाला क्वेश्चन देखे होंगे कि श्वेत प्रकाश था, ये वाला दिमाग काम कर रहा होगा कि लाल होगा, लेकिन नहीं, सबसे ज्यादा बिजली विचलित होता है बैंगनी और लाल हरा जो प्रकाश पुंज एक जगह पे गुजारते हैं तो उससे दिखाई जो पड़ता है रंग, वो कौन सा रंग दिखाई पड़ता है? पीला दिखाई पड़ता है। ध्यान में रखिएगा, काला नहीं। जब लाल फूल को हरे रंग के कांच से, यानी हरे रंग का कांच है, उस टुकड़ा से देखा जाता है तो वह प्रतीत होता है। यानी एक लाल फूल जैसे गुलाब है, गुलाब एक लाल होता है, उसको हरा रंग के कांच के टुकड़ा से देखिएगा तो कैसा दिखाई देता है, कैसा प्रतीत होता है, तो वो होता है काला। उसके बाद प्रकाश की किरण पुंजे, एक लाल और दूसरा नीला, एक श्वेत पर्दे पर। क्या बोल रहा है कि प्रकाश की किरण पुंज है वो एगो लाल और एगो नीला, ये दोनों को एक श्वेत पर्दे पर एक ही स्थान पर आपतित होता है तो पर्दे पर कौन सा रंग दिखाई पड़ेगा, कौन सा रंग दिखाई पड़ेगा? तो सब सोच रहा होगा कि एगो लाल है और दूसरा का नीला है तो हो जाएगा बैगनी। नहीं दोस्त, बैगनी नहीं, मैजेंटा दिखाई पड़ेगा। कैसा? मैजेंटा। उसके बाद मनुष्य की आंख में वस्तु का प्रतिबिंब, मनुष्य की आंख में वस्तु का प्रतिबिंब किस भाग पर बनता है? मनुष्य की आंख में वस्तु का जो प्रतिबिंब है वो किस भाग पर पड़ता है? तो रेटिना पर बनता है। नेत्र के उस गुण को भिन्न भिन्न दूरी पर, नेत्र के उस गुण को भिन्न भिन्न दूरी पर स्थित वस्तुओं को फोकस करने में मदद करता है, उसे क्या कहते हैं? समंजन क्षमता कहते हैं। क्या कहते हैं? समंजन क्षमता। कह रहा है नेत्र के उस गुण भिन्न भिन्न दूरी पर स्थित वस्तुओं को फोकस, एगो वस्तु यहाँ एगो वस्तु हुआ और दोनों पर फोकस कर रहे हैं, तो इस फोकस करने की मदद कौन करता है? समंजन क्षमता।
उसके बाद निकट दृष्टि दोष वाले मनुष्य के चश्मे में होता है अवतल लेंस, और दूर दृष्टि दोष वाला जो व्यक्ति होता है उसकी आंख में साफ साफ दिखाई दे सकता है। क्या कह रहा है कि दूर दृष्टि वाली आंख है जो दूर दृष्टि तक देख सकता है, उस साफ साफ क्या देख सकता है? तो दूर की वस्तुओं को देख सकता है। दूर दृष्टि दोष किसमें होता है? जो दूर की वस्तु देखता है उसको दूर दृष्टि, यानी जिसमें निकट की वस्तु दिखाई ना दे, दूर की दिखाई दे, इसलिए दूर दृष्टि। अगर निकट की वस्तु दिखाई दे, दूर की दिखाई ना दे तो निकट दृष्टि। चलिए आगे देखिए। उसके बाद कह रहा है कि दूर दृष्टि दोष दूर करने के लिए चश्मे में प्रयोग किया जाता है। दूर दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष दूर करने के लिए चश्मा में क्या लगाया जाता है? तो कौन सा लेंस? उत्तल लेंस लगाया जाता है। उसके बाद सामान्य आंख के लिए, सामान्य आंख जैसे अभी हम लोग का आप लोग का है नॉर्मल आंख जिसको बोलते हैं, सामान्य आंख के लिए स्पष्ट स्पष्ट मतलब कि साफ साफ दृष्टि की न्यूनतम दूरी होती है तो पच्चीस सेंटीमीटर, यानी न्यूनतम सबसे कम दूरी पच्चीस सेंटीमीटर तक एकदम साफ साफ देख सकते हैं, ओकरा से कम नहीं देख सकते, झिलमिलाहट होने लगेगा। उत्तल लेंस में जब वस्तु फोकस एवं लेंस के बीच रखी जाती है तब प्रतिबिंब बनता है काल्पनिक और सीधा। समझिएगा, उत्तल लेंस में जब वस्तु फोकस और लेंस के बीच, यानी वस्तु कह रहा है कि फोकस और लेंस के बीच रखा जाता है तब प्रतिबिंब जो बनता है वो कैसा? तो काल्पनिक और सीधा बनता है। उसके बाद है लेंस द्वारा काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है, लेंस द्वारा काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है जब वस्तु क्या हो, फोकसांतर से कम दूरी पर रहता हो। उसके बाद है जब कोई वस्तु अनंत पर, जब कोई वस्तु अनंत पर रहती है तो उत्तल लेंस द्वारा उसका प्रतिबिंब बनता है। उत्तल लेंस द्वारा उसका प्रतिबिंब कहाँ बनता है? तो फोकस पर बनता है। किस पर बनता है? फोकस पर। यदि वस्तु उत्तल लेंस के फोकस तथा फोकस दूरी, क्या बोल रहा है कि यदि वस्तु उत्तल लेंस के फोकस तथा फोकस दूरी की दुगनी दूरी पर हो तो प्रतिबिंब क्या होगा? समझिएगा, यदि वस्तु उत्तल लेंस के फोकस तथा फोकस दूरी की दुगनी पर हो तो बस तो प्रतिबिंब है जो कैसा होगा? वास्तविक उल्टा तथा आवर्धित, मतलब बहुत बड़ा। उत्तल दर्पण से बना प्रतिबिंब होता है हमेशा सीधा।
किसी वस्तु का आवर्धित काल्पनिक प्रतिबिंब बनाता है, बनता है समतल दर्पण से। याद रखिएगा कि किसी वस्तु का आवर्धित मतलब वस्तु से भी बड़ा काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है, आवर्धित काल्पनिक बोल रहा है, प्रतिबिंब बनता है तो समतल दर्पण से। गोलीय दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या के आधी होती है, हर कोई जानता है, दसवां में भी पढ़े होंगे, इंटर में भी पढ़े होंगे। हजामत बनाने के लिए दर्पण व्यवहार में लाया जाता है। हजामत बनाने के लिए किस दर्पण का उपयोग करते हैं? अवतल दर्पण। यहाँ पे कंफ्यूजन, एक घर में जो चेहरा देखते हैं वो समतल होता है और एक हजामत बनाते हैं वो अवतल होता है, लेकिन घर में चेहरा देखते ओकरो से दाढ़ी बना लेते, हजामत कर लेते हैं, करते कि नहीं? तो अगर क्वेश्चन में दे दे कि अगर क्वेश्चन में अवतल दर्पण की जगह समतल लिख दे, अवतल ना दे तो समतल लगाइएगा, अगर समतल दे और अवतल भी दे दे तो अवतल लगाइए, सटीक आंसर अवतल हो जाएगा हजामत बनाने के लिए, ठीक है। उसके बाद है मोटर गाड़ी के मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा दर्पण होता है, चालक के सामने लगा दर्पण होता है, कौन सा दर्पण होता है? उत्तल दर्पण। कौन सा दर्पण लगा होता है साइड मिरर में? उत्तल। चलिए आगे देखिए। उसके बाद है कि एक लेंस सर्च लाइट का परावर्तक होता है, एक लेंस सर्च लाइट का परावर्तक होता है, यानी कैसा होता है परावर्तक? तो समतल होता है। एक अवतल दर्पण की फोकस दूरी बारह सेंटीमीटर, तो इसकी वक्रता त्रिज्या होता है। एक दर अवतल दर्पण बोल रहा है कि फोकस दूरी बारह सेंटीमीटर, तो इसकी वक्रता त्रिज्या होगी कितना होगा? चौबीस सेंटीमीटर। कैसे? तो एफ बराबर पढ़े, एफ बराबर आर बाई टू होता है, तो वक्रता त्रिज्या पूछ रहा है तो आर बराबर कितना हो जाएगा? टू एफ हो जाएगा, टू एफ हो जाएगा, यानी बारह दूनी चौबीस। फोकस दूरी कितना दिया हुआ है? फोकस दूरी दिया है बारह, दो में गुना कर दीजिए तो बारह दूनी चौबीस सेंटीमीटर हो जाएगा। उसके बाद है कि एक गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या बीस सेंटीमीटर, इसकी फोकस दूरी होगी बीस सेंटीमीटर है, तो इसकी फोकस दूरी पूछ रहा है, बीस सेंटीमीटर दिया है वक्रता त्रिज्या, यानी आर बराबर कितना दिया है? आर बराबर बीस सेंटीमीटर दिया है, और दो से भाग दे दीजिए तो दस दूनी बीस यानी दस, तो एफ बराबर कितना आ जाएगा? दस सेंटीमीटर। उसके बाद है कि किस माध्यम में प्रकाश की चाल सर्वाधिक होती है? निर्वात में सर्वाधिक होता है। चलिए आपके मॉडल सेट में पच्चीस क्वेश्चन दिया है, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हमारे चैनल पे बने रहिएगा।